Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. महोदय, मनुष्य के व्यक्तित्व के विकास में शारीरिक, मानसिक योग्यता एवं क्षमता के साथ साथ वातावरण का भी बड़ा महत्व है। महादेवी वर्मा के व्यक्तित्व पर उनके जीवन की परिस्थितियों एवं वातावरण की छाप के साथ साथ वंश परंपरागत संस्कारों का भी प्रभाव पड़ा। इनके बाबा उर्दू फारसी के विद्वान थे। पिताजी अंग्रेजी में एमए थे। नाना हिंदी संस्कृत के विद्वान होने के साथ साथ हिंदी और संस्कृत की पद्य रचना भी करते थे तथा माता आस्तिक साधना, कला एवं संगीत में रुचि लेती थीं। परिवार की तीन पीढ़ियों के उपरांत बड़ी मनौती के बाद जब महादेवी जी का जन्म हुआ तो सभी अपने अपने ढंग से विदुषी बनाने के स्वप्न देखने लगे। बाबा सूफियों का विश्वास करते थे पर कर्मकांड पर नहीं। पिताजी नास्तिक तो नहीं थे परंतु संदेहवादी थे। वे व्यापक मानव धर्म को मानते थे और माँ सगु सगुणोपासिका थीं। ऐसे विविध पर सामंजस्यपूर्ण वातावरण में महादेवी जी को जीवन दृष्टि परिवार से मिली, जिसने उनके निकट मनुष्य को अधिक मूल्यवान बना दिया। महादेवी वर्मा के जन्म का युग ऐसा था जब कन्यावध का प्रचलन समाज में था, परंतु उनके घर में उनका जन्म बहुत शुभ मानकर उन्हें देवी के रूप में स्वीकार किया गया। अतः ऐसे पारिवारिक वातावरण के कारण मनोवैज्ञानिक दृष्टि से इनमें नारी के निजत्व को महत्व देने की क्षमता का विकास हुआ।
उनके व्यक्तित्व में नारी के आत्मसम्मान एवं अहम का ऐसा रूप विकसित हुआ कि उन्होंने अपने स्वतत्व एवं निजत्व की रक्षा के लिए सामाजिक मान्यताओं को भी ठुकरा दिया और नारी के आत्मसम्मान की रक्षा के लिए उनमें विद्रोहात्मक प्रवृत्ति भी जागृत हो गई। गद्य और पद्य रचनाओं में भी वे स्व संबंधी धारणा से मुक्त नहीं हो पाई और काव्य के क्षेत्र में तो वे अपने ही धरातल और सीमा से बंधी रहीं। महादेवी जी के दादा ने पुण्य लाभ की इच्छा से तो पौत्री का विवाह सात आठ वर्ष की आयु में रचा दिया, परंतु महादेवी जी ने कभी भी वैवाहिक जीवन को स्वीकार नहीं किया। डॉक्टर राम पांडे के अनुसार वैवाहिक जीवन अस्वीकार करने के मूल में भारतीय नारी की युग युगों से चली आती हुई वह दयनीय दशा है, जिनका उल्लेख उन्होंने अपने सामाजिक निबंधों में किया है। इसके अतिरिक्त पुरुष निरपेक्ष नारी व्यक्तित्व की स्थापना उनका जीवन व्यापी उद्देश्य भी इसमें सक्रिय रहा हो तो आश्चर्य नहीं। कुछ भी हो, यह कटु सत्य है कि महादेवी ने विवाह को किसी भी स्थिति में स्वीकार नहीं किया और स्त्री पुरुष के संबंध के प्रति विद्रोह कर बैठी। अपनी इच्छा का दमन करते हुए बाल विवाह की समस्या का शिकार बनकर अपने अहम की रक्षा हेतु असाधारण मार्ग अपनाया। चिंतनशील होने के कारण स्त्री पुरुष के संबंध के प्रति अपना एक नया दृष्टिकोण विकसित किया। उनके दृष्टिकोण के विकास में उनकी काव्य रचना में उदात्तीकरण के समावेश को सहायक माना जा सकता है। स्टॉप।